हलो फ्रेंड्स आप लोग देख रहे हैं अपना लेक्चर और आज हम लोग लेकर आ चुके हैं नुवंबर दो जर बाइस मेथामेटिक्स फर्स्ट का पेपर जैसे पेपर कतम हुआ काफी बच्चों के मेसेज आने लगा है सब पेपर का सुलूशन कर दो तो मैं आज पेपर क का सुलूशन इंपॉर्ण रहा है क्योंकि यह इसमें कुछ इंपुर्ण क्वेशन इन्वल्ड है इसमें आपका पार्ट है ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री अगर आपके सब्जेट का पार्ट है तो इसके भी इंपोर्टन कोश्चन है, ट्रिग्नोमेट्री हो गया, डिफ्रेंशियेशन हो गया, फिर इसके अलावा आप इसमें देखोगे, ट्रिग्नोमेट्री है, डिफ्रेंशियेशन है, partial fraction है partial fraction हो गया इसका इलावा complex number है permutation combination भी है वादर बोर्ड से हैं तो भी अगर आपके सलयबस में यह बार्ट यह वाले mathematics के sections अवेलेबल है तो यह वाला जो video है आपके लिए काफी important रहने वाला है क्योंकि यह जो बोर्ड में पेपर आता है जनरली वही important question आते हैं जो आई ये paper को start करते हैं paper को start करेंगे उसमें देख दिखाए तहमें आप लोगों को इस तरह का पूरा paper आप लोगों को दिखाई देगा अब इसमें हरे question पहले तिन section में हम पूरे paper को बाटेंगे पहला section रहेगा objective वाला इसमें हम लोग objective questions देखेंगे section A में section B जो है question से उसको short answer type questions रहते हैं short answer type मतलब छोटे वाले फिर थर्ड पार्ट जो होगा उसमें हम लोग देखेंगे long answer type तीन पार्ट वो पूरा वीडियो रहने वाला आज हम first part की बात करेंगे जो इसका answer रहेगा वो A4 एमदाबाद B4 Bombay C D4 Chennai और D4 Delhi में साब कुछ भी option आप बताते रहिए आपने जो select किया है वो comment section में आप लोग बताते रहिए और मैं इसका साथे साथ solution भी करो दूंगा काफी interesting और मज़दार वीडियो रहने वाला है और इसके साथ रहने वाला है एक story जो story आप लोग लिए जोने काफी useful रहन रहा होगा जून क्लास में या Google meet पर बच्चों को तो वह थोड़ा लिखा हुआ है तो आई इसको थोड़ा सा रब कर देते हैं रब कर लेक्वादा आप सोल्यूशन में बता देता हूं पर्स्ट कोशन जो आपको दिखाए दे रहा है वो दिखाए दे रहा है कोट माइनस कोट माइनस 945 की वेल्यू अब इसका option जो दे रखे हैं वन बाई रूट 3 वन माइनस वन और रूट 3 जिस बच्चे से मैंने पेपर लिया है उस बच्चे का बहुत बहुत धन्यवाद औ नहीं है आप लोग भी अपने answer कमेंट सेक्षण में डालते रहें ताकि आप लोग भी चेक कर पाए कि आप लोगोंने क्या लगा है तो आई एंसर चेक करते हम सबसे पहले जिससा मैं ने पढ़ाया है या हम लोगों ने पढ़ा है कि जो कोट होता है अगर इसके एंगल में दे रखा हो यहा पर ठीटा दे रखा है तो इसको हमें किया करना ब्रेक कर लेना है कोई भी हो कोट ओो इसको इस तरह से बेक कर लोगे आप कोट एंटू 90 फ्लस और फाइफ या जो भी इंकल यह दो चार छे आत्यी वहाम अगर यह ओड मेंड है तो और होगा तो चैन्ज नहीं एक रेश्य वगा है यह थिक रेश्य वा ठीज नहीं होगा फिर है तो लोगोनमेटीकर रेश्यों में चैन्ज अगर यहां प्रोर्ण होगा तो इसके पीछे का यह वाला पार्ट जो आप देखोगे यह यहां से लेकर यह वाला पार्ट इसका क्या हो गया concept हो गया यह वाला बाट इसका concept है अब इसका solution पर बढ़ते हम लोग इसे concept को use करके मैं solve करके आप लोगों को बताने वालों तो यहाँ पर मैंने क्या बताया था कि यह क्या हो गया यह हो गया माइनस कोट 945 अब जो मैंने formula बता है इस formula से इसको break करते है चलो यहां से हम break करना है तो क्या हो जाएगा माइनस कोट 945 की टुकड़े करना है हमें तो 945 की टुकड़े में ऐसे कर सकते हूं 10 into 90 plus 45 ठीक है इसी formula से टुकड़े कर दिया हम लोगों है अब टुकड़े करने के बाद में देखता हूं तो यह मुझे क्या दिखाई दे रहा है इवन दिखाई दे रहा है क्या दिखाई है यहां पर देखते हैं तो इसको मैं ऐसे लिखूंगा माइनस कोट कोट वही रेश्यो रहेगा अब यह दस और इसका क्या होगा यह concept आप लोगों ने पढ़ा हो तो ठीक है जिनों नहीं पढ़ा उनके लिए बतायता हूंगा यहां से काउंट करने स्टार्ट करते हैं एक तो तीन चार पाँच छे साथ आठ नूँ दस तो हम लोगों ने यह पढ़ा था ए एस टी सी यहां पर सारे पोजिटीव यहां साइन और बच्चे कोष याद कर ले थे टेन और और पोजिटीव यहां पर कोष और उसका भाई से कोजिटीव इस तरह से चलता है आप लोग यहां पर क्या है यहां पर आया तो क्षेट कोडिशन में ओस्रों क्या होता है पोजिटीव यही प्लस मैनिस क्या हो जाएगा माईने सुटी रहेगा और दस के खारण चेंज भी नहीं होगा तो इसको लिखूँगा वाइनश कोडिव से आप देखने जाते हो तो वह वन हो लोगों ने भी माइनस का वण वाला ऑप्शन सेलेक्ट किया था वजन्य इसका एंसर सही है तो इसी तरह नेक्ट कोशन के तरफ चलते हैं यह आपका इसको थोड़ा सा देख लेते हैं फिर जूं कर दूगा चलो जूंब कर देते हैं कि यह जूंब भी कर देख भी अच्छे से रहा हुगा यह सेंटर लिए यह भी ट्रिग्नोमेट्रिक का ही question है इसमें क्या दिखाई दे रहा है एक formula दिखाई दे रहा है यह क्या दिख रहा है cos A cos B minus sin A sin B तो यह क्या हो गया basically यह हो गया cos A cos B minus sin A sin B तो comment section नों बताओ अपने answer क्या आप लोगों ने क्या दाला था इसका answer तो यह क्या हो जाए को से cos B minus sin A sin B किसका formula हो जाता है cos A plus B formula बेस्टे पूरा तो इसको अगर आप देखोंगे तो किस तरह से हो जाए cos A plus B क्या हो जाएगा आपका cos A की value क्या है मेरे पास 52 और B की value क्या है मेरे पास 8 तो करते हैं इस formula input कर दो cos यहां पर देखो solve कर रहा हूं है cos 52 plus 8 कितना हो गया यह cos 60 की value अगर आप table में जाके देखोंगे तो उसकी value क्या होती है आफ तो कुमसे answer सही है इसका answer सही है A for M दा बाद तो इसी तरह second question की हम लोगा कर लिया है next question की तरफ चलते है last में score ज़रूर बताना कि सर मेरे score यह रहा यह next question दिख रहा है आप लोगो इसको center में पकड़ कर लिया है हम लोग और इसको थोड़ा जूम भी करती है ताकि आप लोगो बहुत अच्छे से दिखें देख अब बात करने हैं इसके solution की तो यहां पर देखोगे तो यह भी basically एक formula function का question है fx is equal to given हमें 2x upon 1 minus x square और function में क्या होता है अगर मैं इस x को किसी value से replace करूँगा तो यहां पर भी उस x को उस value से replace करना पड़ेगा तो जो question दिया है उसमें कहिकिया है x को 10 theta से replace किया है तो इगर भी जितने x दिख रहे हैं वहां पर भी मुझे क्या रखना पड़ेगा 10 theta value क्या हो जाएगी 2 10 theta upon 1 minus 10 square theta तो अगर आप formula देखा होगा यह जो होता है यह formula होता है 10 2 theta का तो आप मुझे बता कुण सा option सही है इसमें option सही है d4 डेली देली बिल्कुल सही है cos 2 theta का होता है 1 minus 10 square theta upon 1 plus 10 square theta sine 2 theta का भी इसी तरह formula होता है 2 10 theta upon 1 plus 10 square theta ठीक है तो इस तरह हमें सारे formula याद होने चाहिए तो मैं जब भी अपने class रहता हूं जूम पर या गूगल वीट पर तो सबसे पहली class में फोर्मले समझाता हूं और फोर्मले को अच्छे से बच्चों करा रहता हूं ताकि आपका paper बहुत अच्छे सोल सके चलो कुछन आ चुका हमारे साथ इसी के लिए साथ हम तो जब बच्चों ने paper मांगा और उसके बाद मैंने सोल नहीं कर पाया किसी हुझा समय नहीं था तो मैंने कहा कुछ दिनों बाद सोल करते हैं तो कुछ बच्चों के मैंसे जाने लगे बहुत लेट हो जाएगा तो मैंने क कि अग्स नहीं जिरो करना है इस ङरो की बेसीकली डालनी है तो बैस जीरो अगर यह करता हूं बोई ऊपदेब्ल को अगर आप लोगा यहाद है शू सब सलते राट हो नहीं तो इसका अंृट प्ली आपने पढ़ा है तो भी कर लिया होगा आप लोगों ने चलते हैं चलो नेक्स्ट कॉश्चन आए कि आए इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूं यह ताकि आप लोगों का देखने के लिए बहुत असान हो जाएदा अब यह क्या कह रहा है अन्वेंट से इसको जेट से रीप्रेजेट करते हैं इसको इससा लिखा जाता है डॉक्रेंट क्रतर पिसको प्रिएंट करते हैं और देख से निकालते हैं यह तोreeट का फ़र्मूला होता है यह हो क्या है है आयोटे के साथ औल यह हो गया है तो इसंसंपल यह भी फॉर्मुला कि नुak इंवर्स वाइ कितना है मेरे पास रूट थ्री एक इस कितना है बता हूं है तो टेन में रूट कोशन की तरफ बढ़ रहता हूं यह आप लोग लिए नेक्ट कोशन आ चुका है यह नेक्ट कोशन जो है यह किसका हो गया कि लिए ठोरम करके कुछ चैप्टर एक नया चैप्टर रेट किया है उस चैप्टर का है इसका एंसर बिल्डू बच्चर ने सही लगा है तो मैं भी ओस्ट भी है कि रह历 रहता हूं क्या होगा इसका इसमें फोवला होता है कोश ठीटा प्लस आउटा साइन के दा यांपर मैंने देरिकार्फомеPro यहां होगा तो इसको हम लिखेंगे एंगल मल्टिप्लाई हो जाएगा माइनस आयोटा साइं अन ठीटा यह बैसिकली होता क्या है यह पोलर फोर्म है complex number की अब यहां पर क्या हो जाएगा six या multiply हो जाएगा तो कोस 12 ठीटा आयोटा साइं 12 ठीटा बहुत आसान कोशन था simple easy question अब इसमें क्या जाएगा answer क्या जाएगा c4 चैन्ने आ जाएगा बिन है या दोनों है या इन में से कोई नहीं है बहुत असान कुश्चन है यह तो formula भी नहीं है definition है अब proper और improper क्या होता है proper में क्या होता है अगर numerator power of numerator is less than power of denominator तो क्या हो जाता है यह proper form होती है improper form क्या होती है power of numerator is greater than denominator तो क्या हो जाता है यह improper form हो जाती है तो यहाँ पर power of numerator आप देखोगे तो x की power क्या दिखे देरी वन यहाँ पर x की highest power क्या दिखे देरी टो और 1 multiply करेंगे कितने हो जाएगी 3 तो numerator is less than denominator तो कौन सी form है यह proper form है तो बच्चे ने बिल्कुल सही answer दिया इसका अब next चलते हैं next question पर बढ़ें यह आपका next question आगया और यह तो previous आगया next question यह next question आगया चलो next question यह आपका हो जाएगा partial fraction का एक और question देरी है थे हमनों partial fraction से दो question आया थे अब इसमें क्या पूछ रहा पार्शल fraction करके इस एक वेल्यू आप लोग बताओ ठीक है तो कोई नहीं हम बता देते हैं भाई आपको अभी बता देते हैं सारे बच्चों ने किया होगा जिन्होंने अपनी class प्लस टू इसकी बाते हो कर रहा है इसके लेल्य पूछ रहा है मुझे किसी लेल्य पूछ रहा है एक और अमदाबाद की वेखने कि आप लोग से पूछ रहा है क्योंकि महां मुदी का बहुत बड़ा cricket देना पढ़ता है तो यह मैंने LC ले लिए टेखनीक होती है इसको यह LC लिया तो यह हो जाएगा इसके साथ क्या जाएगा X-2 मैं मानके चल रहा हूँ कि यह आपको आता है नहीं आता है तो सेकंड सेम की चलासे स्टार्ट करेंगे उस क्लास में आप आई है हम्हों यह वाली time completely similar होती है मेरे पास जो भच रहा है हो मेरे पास धूम 5x-2 is equal to a into x plus 2 plus 2 into x-4 यह बिच रहा है अब यहां पर देखो मुझे a की वेल्यू चाहिए है तो मुझे क्या करना पड़ेगा इस से इस तम को 0 बनाना पड़ेगा इस तम को 0 बनाने के लिए x is equal to क्या रग दूँ चार रग दूँ देखो अगर मैं x के वेल्यू चार रग दे जाएगा एफ बड़ा रगाए पांच होवी समय से दो गया तथा रहा यहां रखा एंशर क्या हो जाएगा सी फोर चन नहीं जिसने इसने लगए उसका एंसर में कुल सही है क्यूंकि वेखोच विसाउट से आते हैं तो फिल्कुल चाहिए अब नेस्ट के तरब बढ़ते ह है जिन जिन लोग क्रिकेट पसंद है लाइक कर दीजिए वीडियो को आईए मुझे बड़ा पसंद है जूम हो चुका है वाहिए आपके कुशिन का सुलीशन को नमबर नाइट पर आ चुके हैं हम लोग बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है अब यह क्या पूछ रहा है सिक्स सी सिक्स की वेल्यू तो सबसे पहरे में बतायता हूं एन सी आर को कैसे ओपन करते हैं इसका ओपन करत तो इसको भी उपन कर लो इससे वेक्टोरियल सेयक्स और एल शेक्स और शेक्स टॉरियल सिक्स माइनस एक्स ओसार यह तो जीरो होता है लेकिन और सिक्सिए रहा चैन नहीं नहीं चैन नहीं आएगा उच्छो इसका एंसर क्या हो जाएगा चैनि हो जाएगा इसी कड़ी में हम आगे बढ़ेंगे आगे यह आपका नेश्ट कोश्यन आ चुका है सबसे लास्ट कोश्यन ओब्जेक्टिव का फिर सेक्शन भी हम नेश्ट वीडियो में देखने वाले हैं उससे पहले में है मैट्रिक्स है कि डिटर्मिनेंट है कि डटर है इंटे मेरें सबस्ट है अंसे सब्सक्राइशन में आते हैं लाए कि जो बताय तो वही कुश्यन आये थे तो आप लोग कर सकते हैं मुझे अपने नमबर पर कमेंट कर सकते हैं आपने गूप में एड हो सकते हैं तो मिद्ध बता दूँगा कि क्या लग रहने वाली कोर्से की और कब से हम लोग की स्टार्ट करने वाले हैं डेली शाम को रखें हैं तो क्रिशन की है ओके हमर भगवान भी इनके लिए भी लाइक बनता है तो आप लो कमेंट कर दीजिए कि किस किस ने क्या क्या एंसर दिया है और अब लिख लिया तो अब देखू सारे अलग लग दिख रहे हैं एक दो तीन चार पांग छे साथ अरे लग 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 आप उपन करोंगे तो साथ इन टूछे इंटू पांच इन टू चार इंटू दो साच इसको एसे कर लो अब यहां पर देखो क्या हो जाएगा पांचो बीस बीस थी है साट्वी से चैयों सांसुा अस्जिस से ज्जादा ही होने वाला, साथ सूसे से ज्जादा वाला ओप् सकते हैं बहुत रीजनेबल रित में क्लासेज होगी बहुत मिनिमूम प्रैज में होगी इसे चास लगबग 30 रूपीज आपको पर क्लास पढ़ता है उसे जादा आपको नहीं पढ़ेगा ठीक है यह आपका अपनी क्लासेज का पोश्टर हाएगा धन्यवाद सभी फ्रेंड् झाल